हरियाणा के 10 जिलों और पंजाब के 13 जिलों में मौसम विभाग ने दी है चेतावनी। यहाँ पर शुक्रवार 29 दिसंबर 2023 को घना कोहरा और धुंध होने की संभावना है।
उनतीस दिसंबर 2023 शुक्रवार को भारतीय मौसम विभाग चंडीगढ़ कार्यालय के अनुसार कहां कहां पर रहेगी गहरी धुंध और उसके अनुसार पंचकूला में घना कोहरा और धुंध रहने की संभावना है। येलो अलर्ट है अम्बाला के लिए और यमुनानगर के लिए ऑरेंज अलर्ट है, जबकि कुरुक्षेत्रा, कैथल और करनाल में उनतीस तारीख को रेड अलर्ट दिखाया गया। काफ़ी गहरा जो है धुंध रहने की संभावना है। फिर महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, झज्जर और गुरुग्राम में ऑरेंज अलर्ट है, काफ़ी घना कोहरा रहने की संभावना है। मेवात और पलवल में धुंध रहेगी, येलो अलर्ट है। फरीदाबाद में ऑरेंज अलर्ट है, जबकि रोहतक, सोनीपत और पानीपत में तीनों में उनतीस तारीख को शुक्रवार को रहेगी रेड अलर्ट। काफ़ी घना कोहरा रहने की संभावना है, धुंध बनी रहेगी। फतेहाबाद, हिसार और जींद में भी रेड अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है। इसके बाद भिवानी और चरखी दादरी में ऑरेंज अलर्ट दिखाया गया है। आइए साथियों, अब देखते हैं पंजाब में कल मौसम शुक्रवार को उनतीस तारीख को किस प्रकार का रहेगा। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार पठानकोट और गुरदासपुर में तो है ऑरेंज अलर्ट और श्री अमृतसर साहिब और तरन तारण में रेड अलर्ट है, काफ़ी ज़्यादा धुंध होने की संभावना है, जबकि होशियारपुर और नवा शहर में ऑरेंज अलर्ट है, ये येलो अलर्ट से ज़्यादा भारी है, धुंध रहने की संभावना है। फिर कपूरथला और जलंधर में जो है रेड अलर्ट है शुक्रवार उनतीस तारीख को। फिरोज़पुर, फाजिलका, फरीदकोट इन ज़िलों में भी जो है गहरी धुंध रहने की संभावना है, ठंड बढ़ जाएगी। और फिर है फरीदकोट, श्री मुक्तसर साहिब, मोगा और उसके बाद बठिंडा, इस बेल्ट में भी पूरा जो है रेड अलर्ट है कल उनतीस तारीख को गहरी धुंध रहने का। लुधियाना, बरनाला, मानसा में भी रेड अलर्ट दिखाया गया है मौसम विभाग के द्वारा। संगरूर में भी रेड अलर्ट है, जबकि श्री फतेहगढ़ साहिब में ऑरेंज अलर्ट है। पटियाला में भी रेड अलर्ट रहेगा। रूपनगर में भी जो है मौसम घना कोहरे वाला और धुंध वाला रहेगा। सब रखेंगे ध्यान। नमस्कार।